दॉक्टर के पास और गुरू के पास अपनी अकल नहीं लगानी चाहिए डॉक्टर ने कहा कि सिरदर ने यह दवा खाले ना ठीक हो जाए मान लेते हो कि नहीं और डॉक्टर ते भी कहो कि हम कैसी माने कि सिरदर ठीक हो जाए गए अरे भाई हम कि तो आप के कहने से क्यों माने अरे भाई ये दवा हो सकता है जहां बनी हो वहां गड़वड़ी होई हो तो पहले तो हम पता लगाएंगे कहां बनी और गड़वड़ी होई की नहीं से बोलो और मरीज इसी खोज में निकल जाए तब तक मर्ज की कौन कहे मरीज भी बचेगा इसलिए ज्यादा आकल नहीं कुछ लोग आकल लगाते है गुरुवों से बहस करते हैं डॉक्टर से बहस करते हैं डॉक्टर ने कहा कि देखो ये ये चीजे मत खाना और वो कह कहें अच्छा डॉक्टर साब थोड़ी देर में आया लौकी तो खा सकते हैं हां ठीक फिर उतनी दाल और मुंग की दाल चल के बादी हां वो भी खा सकते हैं और और परवन डॉक्टर ने कहा हाद होगे खाले ना जा फिर और तो रही और बता दो पर उसने कहा हाँ तो रही भी थोड़ी देर और टिन्डा तो धाक्टर बुड़ा कि तुम हमारी खोपड़ी मत खाओ तुम्हें जो खाना हो तो खाओ एक मरीज से डॉक्टर ने कहा कि हलका भोजन किया करो अब उसने लगाई अपनी आकाल डॉक्टर ने का हलका भोजन, तो हलका क्या मिट्टी पानी में हो, तो नीचे बैठ जाती पानी उपर तो मिट्टी से हलका पानी मिट्टी के उपर तैरता है और पानी से हलका घी, तेल, पानी मिडाल दो तो उपर तैरता रहता है मिट्टी से हलका पानी, पानी से हलका घी, तेल और घी तेल से हलकी पूरी वो तेल घी के उपर तेहरती उससे हलका क्या होगा बोलो ऐसा हलका भोजन करे तो बचेगा मारी इसलिए गुर्मों के ग्यान में भी अकल नहीं विश्वा सदगुरु वैद वचन विश्वासा